मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के हमारे सभी नवीन दर्शकों, RAHU RAHASYAM, राहु का रहस्य, इसके बारे में बहुत विस्तार से मैं पहले भी बता चुका हूं। अब मेरी बातचीत चल रही है कि राहु के साथ जो प्लेनेट बैठेगा उसका क्या असर आपकी जिंदगी में होगा। तो आज हम शुरुआत करते हैं राहु और बुध के कंजंक्शन से, यानी उन दोनों की युति होने से जड़त्व योग बन जाता है, जो कि बुद्धिमान और बुलंदियों पर पहुंचाने वाले राहु के रहस्यों पर। वैसे तो मैंने पहले भी RAHU RAHASYAM की सीरीज में बहुत सारा प्रकाश डालने की कोशिश की है, गहन और सार्थक प्रयास किया और बहुत सारा विश्लेषण वैज्ञानिक और आध्यात्मिक तरीके से मैंने किया है। इन सारे वीडियोस का आप यूट्यूब पर जाकर पुनः देख सकते हैं। अब देखिए, ना मैं राहु का नाम करना चाहता हूं और ना ही उसे बदनाम। बहुत सारे लोगों ने राहु को सिर्फ खराब ही बोला है। शास्त्र व अनुभव को मिलाकर आपके समक्ष अभी तक मैंने ग्रहण दोष, चांडाल दोष के प्रभावों का विस्तृत विश्लेषण किया। आज मैं राहु और बुध की युति का विश्लेषण करने जा रहा हूं। हम सब जानते हैं कि राहु एक छाया ग्रह है और जिस भी ग्रह के साथ विराजमान होंगे उस पर अपना प्रभाव डाले बिना नहीं रह सकते। मैं दिन भर पूजा पाठ करता हूं, लोगों से मिलता हूं, अच्छे कर्म करता हूं, अच्छी वाणी का इस्तेमाल करता हूं। मैं एक गुंडे मवाली के साथ मुझे रहने का मौका मिल गया। उसमें ज्यादातर लोग जो कहते हैं कि संगत, बुरी संगत में जाकर इंसान खुद बुरा बन जाता है, तो मेरे खुद के बुरा बनने के ज्यादा चांसेस हैं। बुध एक अच्छा ग्रह है, लेकिन राहु के साथ जाकर क्योंकि वो पापी ग्रह है तो डिस्टर्ब हो जाता है। ग्रह मंडल में जब राहु के दुश्मन ही नहीं, कुछ दोस्त भी हैं। सारे लोग राहु के दुश्मन नहीं हैं, जैसे शुक्र, शनि तथा बुध राहु के कुछ हद तक अच्छे दोस्त हैं। तो इनमें इनके साथ विराजित राहु कंपैरेटिवली कम नेगेटिव होते हैं। मतलब जैसे मैं गुंडा हूं, अब मैं गुंडों के साथ रहूंगा तो मैं इक्वल रहूंगा, लेकिन अच्छे इंसान के साथ रहूंगा तो मैं कोशिश करूंगा उसके साथ मैं बुरा कैसे कर सकूं, क्योंकि मेरा स्वभाव तो बुरा करने का है। अब आज हम बात करेंगे कि बुध और राहु के स्वभाव को अलग-अलग जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले देखिए, राहु शनिवत और राहु कलयुग के राजा हैं, जो कलयुग में सफल होने के सारे गुण देते हैं। राहु दुस्साहसी और manipulative, diplomatic, selfish, ambitious, risk taker, यानी रिस्क लेने की क्षमता, ये सब राहु के अंदर होती है। पर राहु एक अननोन फियर जरूर देता है, हमेशा एक डर का वातावरण देता है। अगर आपको राहु की दशा चल रही है, अंतर्दशा राहु की चल रही है, राहु किसी भी प्रकार से सिक्स, एट, ट्वेल्थ और सेकंड हाउस से जुड़े हुए, तो आपको एक अननोन फियर, एक अज्ञात भय हमेशा बना रहेगा, क्या होगा क्या होगा। छोटी सी टेंशन आप बड़ी कर लेते हैं। अब यहां पर अतिवादी, हर चीज में अति एक्स्ट्रा सोच लें। जैसे डिप्रेशन आया तो सुसाइड का ख्याल हो जाना, एक्सीडेंट आया, एक्सीडेंट हुआ तो लगेगा कि अब मरने ही वाले हैं। एक्सट्रीम सोच लेना, संतोष का लेना देना ही नहीं होता राहु के साथ, यानी सेटिस्फाइड नहीं हो पाते हैं। जिस भाव, राशि व ग्रह के साथ बैठते हैं उसके गुण ले लेते हैं। हर चीज का क्रेडिट लेने की चाह रहती है, जिसके लिए यह अति की हद तक जा सकते हैं। विद्रोही व परंपराओं को तोड़ने वाले होते हैं। जैसे कई लोग आपने देखे होंगे कि जो समाज में, परिवार में एक प्रथा चली आ रही है, एक प्रकार का एक सीक्वेंस है कि हाँ साहब ये सारे काम होंगे तो इसी तरीके से चलते जाएंगे। उस प्रथा को तोड़ने की साहस राहु के अंदर होती है। सोशल चेंज व नई तकनीक का सूत्रधार बना देते हैं, इसीलिए इतिहास, इतिहास बदलने की ताकत रखते हैं। राहु के बारे में मैं पहले भी काफी जानकारी आपको दे चुका हूं। आज हम जानते हैं कि राहु बुध के साथ कैसे रिजल्ट देते हैं। बुध राहु से जहां बुद्धिमान योग बनाता है, वहीं जड़त्व योग भी बनाता है। सारा खेल इस युति की शुभता और अशुभता का है। शॉर्ट में हम समझ लेते हैं कि बुध क्या है। देखिए, बुध ग्रह को समझे बिना आप ज्योतिष का ज्ञान कर ही नहीं सकते हैं, क्योंकि बुध और एक गुरु ये दो ही ऐसे प्लेनेट है जिस वजह से आप ज्योतिषी बन सकते हैं। बुध राजकुमार है, उद्दंड है, सुंदर भी है, मनमौजी है, इंटेलिजेंट है, जॉली नेचर का है। बुध स्पीच यानी भाषा, सेल्स, परचेज, मार्केटिंग, ये बड़ा गुण इसके अंदर होता है। Media, communication, planning, creative writing आदि के कारक ग्रह बुध है। बुध एक नपुंसक ग्रह है जो एसोसिएशन यानी जिस किसी ग्रह के साथ एसोसिएट होते हैं, बैठते हैं, उसके सहारे से रिजल्ट देने लगते हैं। जब राहु बुध के साथ बैठेंगे तो मित्रता वश या बुध की क्वालिटीज को बहुत ज्यादा बढ़ा देंगे। शर्त यह है कि बुध शुभ राशि व शुभ भाव में बैठे होने चाहिए। जैसे बहुत सारे लोगों को बुध की दशा लगती है, बुध Kundali में बहुत अच्छी पोजीशन बैठे हैं, लेकिन फिर भी दशा बिल्कुल बेकार। क्यों? कारण क्या है? कारण इसमें बहुत सारे हैं। बुध एक नपुंसक ग्रह, ना आदमी है ना औरत है। दूसरा किशोर अवस्था का लॉर्ड है, यंग एज का टीनेजर है, ना बचपन गया है और ना उसे जवानी आई है। वो अधर झूल में लटका हुआ त्रिशंकु प्लैनेट बुध है। अब देखिए, राहु बुध की शुभता व अशुभता दोनों को बढ़ाएंगे। यदि बुध राहु की युति शुभ है, यानी कि केंद्र में है, त्रिकोण में है, तीन छह ग्यारह भाव में है, और अगर दो तीन छह ग्यारह राशियों में है, तो वह व्यक्ति शेयर मार्केट का सरताज यानी बेताज बादशाह बनता है। मैं दुनिया भर के ऐसे लोगों को जानता हूं जिनके घर में दो वक्त की रोटी नहीं थी, आज बीस इंपोर्टेड गाड़ियां घर के बाहर खड़ी है सिर्फ शेयर मार्केट के पैसे से। और ऐसे भी लोग हैं जो बड़ी अच्छी फैक्ट्री चलाते थे और बीसों गाड़ियां उनके घर के बाहर होती थी, शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट की लत लगी, दो वक्त की रोटी के लिए भी मोहताज हो गए। ऐसे भी लोग हैं। तो ये युति शेयर मार्केट में बादशाह बनाती है, स्पेकुलेशन की पावर देती है, सट्टा, जुआ, लॉटरी, इसमें बड़ा बादशाह बनाती है। मीडिया, और मीडिया के अंदर आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग छोटा सा एक चैनल शुरू करते हैं, वहां से वो कहां से कहां पहुंच जाते हैं, ये राहु करवाता है, क्योंकि तकनीक और कम्युनिकेशन का पावरफुल कॉम्बिनेशन बुध राहु की युति देती है। फिक्शंस, क्रिएटिव राइटिंग और उसके अंदर महारत हासिल करवा देते हैं राहु और बुध की युति, क्योंकि इमेजिनेशन की पावर गजब की देते हैं। मेरी खुद की Kundali के अंदर बुध उच्च राशि के हैं, राहु का प्रभाव नहीं, लेकिन राहु पड़ोस में है, तो मेरी भी बुद्धि के अंदर इनोवेशन अलग अलग तरीके से, साधारण भाषा से मैं आपको कैसे समझाऊं इस ज्योतिष के ज्ञान को, जो गूढ़ विज्ञान है बड़े साधारण भाषा में समझा दिया जाता है, तो बुध ही करते हैं। आगे बढ़ते हैं। महान वक्ता यानी बोलने की कला देते हैं, और कहें कि भाषण कला में जो स्पीच की जो पावर होती है, समा बांधने की पावर वो बुध के अंदर होती है। लोग सुनते ही रह जाते हैं, मंत्र मुग्ध हो जाएं और उनके विचारों से सहमत भी होते हैं ऐसे लोग। बुरी से बुरी परिस्थिति को भी आसानी से संभाल लेते हैं बुध राहु की युति वाले लोग, बल्कि उसे अपने फायदे के लिए यूटिलाइज भी कर देते हैं। खुद हंड्रेड परसेंट गलत है, लेकिन आपको प्रूव कर देंगे मैं बिल्कुल सही हूं और आप गलत हैं। व्यवहार कुशल, किसी से संबंध बनाना कोई इनसे सीखे। इनके पास हर सिचुएशन वो हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है। फॉरेन लैंग्वेज में यह लोग आसानी से मास्टरी कर लेते हैं, यानी इंग्लिश बोलना, आपकी जो मदर टंग है उसे छोड़कर बाकी भाषाएं बड़ी जल्दी से समझ लेते हैं। यह अति बुद्धिमान योग भी बनाता है। इनकी बुद्धि और चातुर्यता का लोहा लोग मानते हैं। नेचर में फ्लेक्सिबिलिटी इतनी कि हर एज और हर नेचर के लोगों से घुल मिल जाते हैं। बच्चों के साथ बच्चे, बूढ़ों के साथ बूढ़े भी बन जाते हैं, बिना किसी ईगो के, क्योंकि इनके अपने स्वार्थ का कोई लेना देना होता नहीं है, लेकिन थोड़े से ईगोइस्टिक जरूर होते हैं। अब बुध राहु की युति media, publication, politics, business, legal field, writing, IT, information technology हो चाहे इनकम टैक्स हो, अकाउंट्स, इस सारे युति के अंदर, इस सारे फील्ड के अंदर यह युति इंसान को झंडे गाड़ देती है। यह सब शुभ योग बनते हैं बुध राहु की युति के रिजल्ट है। अब बात करते हैं राहु बुध के नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में। यदि यह युति अशुभ भावों में यानी एट्थ और ट्वेल्थ हाउस में हो, या अपनी नीच राशि या शत्रु मेष, तुला, वृश्चिक, धनु आदि में हो, तो यह युति बहुत समस्याएं खड़ी कर देती है। और यदि इस पर अशुभ प्रभाव हो और वह भी जो प्रॉब्लमेटिक बना देता, मतलब समस्याओं से मकड़ जाल में फंसा देता है, वो अति बौद्धिक या फिर मंद बना देता है। बहुत सारी आपके अंदर ताकत है, लेकिन ये युति अगर गलत भाव में है तो बर्बाद करके रख देती है। जिस चीज का आपको घमंड होता है वही चीज आपकी जिंदगी से छीन लेते हैं। सबसे पहले वह क्षेत्र जहां अति बौद्धिकता व अति कार्मिकता एक समस्या बन जाती है। इनका व्यवहार व सोच आम इंसान की तरह नहीं होता है। हर चीज में मीन मेख निकालना, कमियां निकालना और हर परिस्थिति में स्वयं को सही प्रूव करना कि मैं ही समझदार हूं, बाकी सब मूर्ख हैं।
इससे इनकी फैमिली लाइफ, फ्रेंडशिप और करियर में बहुत सारे प्रॉब्लम्स खड़े हो जाते हैं। कुछ लोग ऐसे लोगों को घमंडी मान बैठते हैं, अनस्टेबल माइंड होता है ऐसे लोगों का, क्योंकि संतुष्ट ये होता ही नहीं कभी। जो भी काम शुरू करेंगे खत्म नहीं कर पाएंगे, इससे पहले ही दूसरा शुरू कर लेंगे। बहुत सारे काम शुरू कर देंगे, वह फोकस एक पर भी नहीं कर पाएंगे और हमेशा सोचते रहेंगे और बेहतर और बेहतर कैसे किया जाए, उस चक्कर में ये कोई काम कर ही नहीं पाते हैं। यात्रा शुरू तो करते हैं लेकिन कभी खत्म नहीं होती वो यात्रा। स्कैंडल, रूमर्स, अफवाह, इनका गहरा संबंध होता है, क्योंकि अक्सर ये स्वार्थवश बिना सोचे समझे काम शुरू कर देते हैं और अफवाह पर ध्यान देते हैं, कान के थोड़े से कच्चे होते हैं। तो राहु और बुध ये नहीं है कि सब अच्छे ही अच्छे रिजल्ट देंगे, बुरे भी हैं। छोटे से एक दो परिणाम और देंगे छोटे से अल्प विराम के बाद।
गुरुदेव सुरेश श्रीमाली जी से व्यक्तिगत मिलने के लिए संपर्क करें। 3 से 5 फरवरी, दिल्ली, 65420685, 64544625।
राहु और बुध की युति वाले लोग झूठ बड़ी आसानी से और चतुराई से, बड़ी सफाई से बोलते हैं और अगला इंसान विश्वास भी कर लेता है। आगे बढ़ते हैं। यह कॉम्बिनेशन स्पीच प्रॉब्लम्स भी देता है कई जगह पर। आदमी के बहुत अच्छा बोलता है लेकिन कुछ गालियां बीच में बोलना शुरू कर देते हैं जिससे इमेज खराब हो जाती है। नर्वस सिस्टम व यूरिनरी प्रॉब्लम भी देते हैं। थोड़ा स्ट्रेसफुल होते हुए ऐसे लोग चिड़चिड़े स्वभाव के हो जाते हैं, जिस वजह से जल्दी ब्लड प्रेशर और डायबिटीज के शिकार भी देखे जा सकते हैं। मेमोरी लॉस और बुढ़ापे में पार्किंसन या डिमेंशिया और अल्जाइमर जैसी प्रॉब्लम्स भी ऐसे लोगों में देखी जाती हैं। अगर आपकी Kundali में ये योग है तो आप तुरंत अपने शरीर का चेकअप करवाइए, स्पेशली ब्रेन का। फीमेल मेंबर्स को जो घर जैसे कि बहन बेटी की लाइफ में बड़े उतार चढ़ाव देखने को मिलते हैं, उसमें रिलेशन भी ज्यादा ठीक नहीं रह पाते हैं। तो कुल मिलाकर राहु और बुध की युति से अच्छे योग और बुरे योग पर हम बा, हमने बात की। निष्कर्ष क्या निकलता है कि शनि व बुध की युति का, राहु और बुध की युति का साइंटिफिक व माइक्रो एनालिसिस करने करने का हमने प्रयास किया है ताकि आपके समझने में आसानी हो सके। इसके शुभ व अशुभ दोनों रिजल्ट हमने जाने। राहु बुध की युति से घबराएं नहीं, यह जरूर देखें कि यह किस भाव व किस राशि में है। तो दोस्तों, प्रिडिक्शन में कोई जल्दबाजी आपको नहीं करनी चाहिए। बहुत अच्छे से सोचकर और फाइनल डिसीजन करने से पहले देश काल और परिस्थिति का जानकार होना बहुत जरूरी होता है।
तो यह था राहु बुध की युति के शुभ और अशुभ परिणामों का फल। अब मैं आपको एक स्पेशल जन्म Kundali का विश्लेषण बताने जा रहा हूं। राहु बुध की युति के कंजक्शंस, अफेयर्स और स्कैंडल्स के बारे में एक Kundali का विश्लेषण करूंगा। जैसे जैसे उम्र ढलती है, मनुष्य कुछ आत्ममंथन कर अतीत में झांकने की कोशिश जरूर करता है और उसे अपने किए का पछतावा भी होता है। कई गलतियां आपने अपनी जवानी में, बचपन में की है, आज आपको लगता है कि मैं कुछ समझदार होता और मैं ये सब काम नहीं करता, कुछ बेहतर ढंग से करता तो शायद अच्छा रहता। अब अब पछतावे होते क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। आज मैं 77 ईयर ओल्ड एक बुजुर्ग व्यक्ति की Kundali का विश्लेषण करने जा रहा हूं, जिन्होंने जीवन सिर्फ और सिर्फ अपने लिए जिया, ना कभी माता पिता की परवाह की, ना बीवी ना बच्चों की। इतनी अच्छी जॉब जिसके लिए लोग तरसते हैं, उसको आसानी से, उस वो जॉब इनको आसानी से मिल गई। खूबसूरत व पवित्रता और ईश्वर विश्वास रखने वाली पत्नी मिली। बच्चे पर ये ईश्वर की मेहरबानी को नहीं समझ पाए और अय्याशियों में डूबे रहे। हम क्या करते हैं कि हमने अपनी जिंदगी में जो गलतियां की हैं या जो अच्छे काम नहीं कर पाए, हम अपने बच्चों को उन गलतियों से रोकते हैं और अच्छी जिंदगी जिए, इसके लिए हम उनकी परवरिश करते हैं। इन्होंने वो ही नहीं किया। हमेशा एक न एक बदकंश इनसे जुड़ा रहा, यानी कि कई तरह के इन्होंने स्कैंडल, कई तरह के षड्यंत्र रचे दूसरों को फंसाने के लिए, औरतों, ये सब सारे काम किए। इसी में यह अपनी शान समझते थे। बच्चों की एजुकेशन अच्छी नहीं हो पाई। बेटी की 22 साल की उम्र में हार्ट फेल से डेथ हो जाती है। 50 साल की उम्र में वाइफ को कैंसर से खोना पड़ा। बच्चा जो कि एक बेटा है वो अच्छा है, इनकी सेवा भी थोड़ी बहुत करता है और आज्ञाकारी भी है, पर यह सेटिस्फाइड नहीं है उससे भी। खुद ने अपने बेटे को कुछ नहीं दिया, वो बेटा इनकी सेवा करता है, उससे भी ये संतुष्ट नहीं है। अब इस उम्र में ये अपनी पत्नी को बहुत जो है वो मिस भी करते हैं, क्योंकि जब पत्नी थी तब उसे मिस करते नहीं थे, तब उनकी वैल्यू नहीं करते थे। बहुत रिग्रेट अब ये फील करते हैं। इनको लगता है कि मैं दूसरी औरतों के चक्कर में हमेशा रहा, लगा रहा और खुद ही इतनी पवित्र बीवी थी, उन औरतों ने तो मुझे धोखा दिया, लेकिन मेरी बीवी मेरे लिए आ, किसी आ, देवी से कम नहीं थी, पर मैंने उसकी परवाह नहीं की। मैंने अपने परिवार के लिए समय ही नहीं निकाला। पत्नी मेरे प्यार को तरसती ही रही, पर मैं उसके साथ न्याय नहीं कर पाया। काश मुझे एक मौका दे ईश्वर, पर अब कुछ नहीं हो सकता है सिवाय पछतावे के। इन्हें डायबिटीज, घुटनों में परेशानी, हार्ट की प्रॉब्लम, बीमारियां ही बीमारियां। जंगल में दहाड़ने वाला ये शेर उम्र के इस पहाड़, इस पड़ाव पर निस्सहाय, बेबस और लाचार है। इनका प्रश्न है सेहत और इनके बेटे के रिलेशन के बारे में, क्या वह मेरी सेवा ढंग से करेगा? यही इनका एक प्रश्न है। अब देखते हैं राहु और बुध की युति से क्या कमाल यहां पर हुआ है। इस जन्म Kundali को मैं बताना चाहूंगा ताकि आपको ज्यादातर चीजें समझ में आ जाए।
इस वक्त ये जन्म कुंडली आपके सामने देखिए, नौ नंबर से कुंडली शुरू होती है, जिसे हम धनु लग्न की कुंडली कहते हैं। और यहाँ पर लग्न के लॉर्ड बनते हैं देवताओं के गुरु बृहस्पति, जो फोर्थ हाउस में जहाँ बारह नंबर लिखे वहाँ विराजमान है। लग्न लॉर्ड बृहस्पति हंस योग फोर्थ हाउस में सुख भाव में विराजित होकर बड़ा सुंदर राजयोग। ऐसे लोग कुछ हद तक हेल्पफुल, रिलीजियस और बहुत सॉफ्ट हार्टेड होते हैं, लोगों की मदद करने वाले इंसान होते हैं। आपने कई बार अपने घरों में, अपने आस पड़ोस में, अपने दूर दराज में रिश्तेदारों को देखा होगा, जो लोग बाहर तो बड़ी शान और शौकत में जीते हैं, बड़े आदर सम्मान प्राप्त करते हैं, लोगों की बड़ी मदद करते हैं, आधी रात को उठ के चले जाएंगे मदद करने में, घर वालों की मदद नहीं करते हैं। यह हंस योग में कुछ हद तक इसी प्रकार का योग बनता है। और इनकी पर्सनैलिटी बहुत कुछ हद तक सौम्य व सुखद बनी रहती है, आकर्षक होती है, सुख भाव बहुत स्ट्रांग होता है। इसीलिए इन्होंने अपने हिसाब व अपने हिसाब से सुख से जीवन जिया। कर्म भाव की तरफ ले जाना चाहूंगा, जहां पर टेंथ हाउस है, जहां छह नंबर लिखे हुए सूर्य विराजमान है। टेंथ हाउस पर बृहस्पति के एस्पेक्ट यानी दृष्टि व भाग्येश सूर्य के टेंथ हाउस में विराजमान होने के कारण यह हायर एजुकेशन करके गवर्नमेंट पोस्ट पर रहे। सूर्यदेव सरकारी नौकरी के कारक वह टेंथ हाउस में स्ट्रांग भी माना जाते हैं। पर इनकी पर्सनैलिटी पर हंस योग का इतना प्रभाव क्यों नहीं रहा? जहां दुनिया में आप दूसरों का बड़ा मदद करते हैं, वहां पर आप ऐसे कर्म भी करते हैं कि दूसरी औरतों के साथ संबंध, अपने बच्चों परिवार को छोड़कर आप दूसरों के साथ संबंध बनाकर बदनामी भी मोल लेते हैं, षड्यंत्र रचते हैं, दूसरों के लिए स्कैंडल में फंसते हैं। यद्यपि इन्होंने कभी किसी के साथ दगा इन्होंने नहीं किया है, पर लोगों ने किया है, बस अपनी धुन में जीते रहे। बढ़ते आगे और जानते हैं इनका राज। पर आप इतना जरूर समझ लेना कि सिर्फ राजयोग देखते ही प्रेडिक्ट करना शुरू नहीं कर देंगे हंस योग है मतलब अब सबके साथ जीवन में अच्छा ही होगा, ये बिल्कुल भी नहीं है। नजर डालिए फिफ्थ हाउस की तरफ, जहां पर शनि मेष राशि में नीच राशि के और केतु साथ में विराजमान है। अब देखिए शनि देव नीच राशि के जो कि केतु के साथ बैठ जाए तो पितृ दोष, प्रेत दोष और श्रापित दोष, पिशाच दोष बनाते हैं। इसी कारण इनकी यंग डॉटर यानी बेटी की मृत्यु हो गई, क्योंकि शनि स्त्री कारक ग्रह है, यानी लड़की जो पैदा हुई उससे प्रॉब्लम हुई। विवेक व समझदारी का कोई काम इन्होंने नहीं किया। फिफ्थ हाउस मैंने कई बार कहा है कि अफेयर का होता है, यहां पर शनि विराजमान होकर इनके बहुत सारे अफेयर करवाए, नीच के शनि होने की वजह से वो सारे अफेयर इनके टूटते चले गए। यह सब फिफ्थ हाउस में घटित दुर्योगों के कारण हुआ, क्योंकि फिफ्थ हाउस संतान, विवेक, अफेयर, हायर एजुकेशन आदि का भी है। अतः इन सब में इनको कुछ हद तक परेशानी का सामना करना पड़ा। फिर इनका बेटा आज्ञाकारी कैसे निकल गया? क्योंकि पुत्र संतान के कारक ग्रह यहां पर शनि नहीं है, वो मंगल और बृहस्पति है। इसमें पहला पुत्र कारक बृहस्पति की कुंडली में स्ट्रांग पोजीशन होना यानी केंद्र में विराजमान होना। दूसरा फिफ्थ लॉर्ड मंगल, जो मैंने बताया पुत्र संतान के कारक भी होते हैं, मंगल उच्च राशि होकर कुटुंब स्थान में विराजमान है, जहां पर दस नंबर लिखे हुए हैं, तो ये सेकंड हाउस होता है कुटुंब का, वहां पर मंगल विराजमान है।
तथा सेकंड लॉर्ड व फिफ्थ लॉर्ड शनि मंगल का एक्सचेंज, यानी मंगल शनि के घर में विराजमान है और शनि मंगल के घर में विराजमान है। एक दूसरे पर दृष्टि संबंध भी है, मंगल शनि को देखते हैं, शनि मंगल को देखते हैं। यह युति के कारण आपका बेटा आज्ञाकारी निकला, वरना तो ऐसी सिचुएशन में तो बेटा छोड़ के चला जाए कि जी पिताजी ने हमारे लिए कुछ नहीं किया, फिर हम बुढ़ापे में पिताजी के लिए क्यों करें। अपनी अपनी राशियों पर दृष्टि, यानी मंगल चौथी दृष्टि से और शनि अपनी दसवीं दृष्टि से देख रहे हैं। एक दुर्योग पर इतने राजयोग, इसीलिए धन दौलत की कोई कमी नहीं रही। बेटे का बिजनेस बहुत अच्छा चल रहा है, पोते पोते का सुख भी सेटिस्फैक्ट्री है, बेटा इनकी सेवा करेगा वह इनके रिलेशन भी अच्छे रहेंगे। अब आपको संतुष्ट होना सीखना पड़ेगा। पिशाच दोष व पितृ दोष ने जवान बेटी को छीना, पर राजयोगों ने इनको संभाला और बेटे का अच्छा सुख दिया। यही है बैलेंस अप्रोच ऑफ Astrology. बढ़ते आगे और नजर डालते हैं दाम्पत्य जीवन सेवंथ हाउस पर। सेवंथ हाउस में मिथुन राशि, जिसके लॉर्ड बुध राहु के साथ विराजमान है। अब सिचुएशन आ रही है यहां पर इलेवंथ हाउस में देखिए, बुध चंद्रमा शुक्र और राहु सात नंबर विराजमान है तुला राशि में। राहु के साथ क्लोज कंजक्शन में है बुध और राहु। स्कैंडल हाउस भी इलेवंथ हाउस माना जाता है। इसमें विराजित पत्नी के कारक ग्रह शुक्र भी राहु के साथ पीड़ित है। इतना ही नहीं, एट्थ लॉर्ड जहां पर चार नंबर लिखे हुए हैं चंद्रमा, जो कि वाइफ के वाइफ के लिए मार्केश है, क्योंकि सेवंथ हाउस से एट्थ हाउस और यानी सेकंड मतलब दो बारह का जिसको हम संबंध बोलते हैं वो यहां पर बनता है। अतः मारक हुए और चंद्र भी चंद्रमा भी ग्रहण दोष में पीड़ित है। Eleventh lord in eleventh house में अच्छे नहीं माने जाते हैं, स्पेशली शुक्र। सेवंथ लॉर्ड भी है और क्योंकि सेवंथ हाउस के लॉर्ड बुध बनते हैं वो भी साथ में विराजमान है, तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर रिलेशन के योग यहां पर बनते हैं। कुल मिलाकर हमने जाना कि पत्नी सुख और पत्नी से सुख का योग कमजोर हुआ, बेटी का सुख कमजोर हुआ, क्यों अफेयर, क्यों रिलेशनशिप हुए, क्यों इनके साथ स्कैंडल और धोखा हुआ, ये सब हमने जाना। अब एक ही सिचुएशन आपके पास अच्छी है कि आप संतुष्ट होना सीख लीजिए। साथ में बेटे का सुख आपको पूरा है, बेटे की वैल्यू करना सीखिए, क्योंकि उसकी भी अपनी जिंदगी आगे का जीवन है। वो आपके इतने बुरे होने के बावजूद आपकी इतनी सेवा कर रहा है, तो आपको ये समझ में नहीं आ रही है। तो ये बात आपको मुझसे नहीं समझनी चाहिए, आपको खुद से समझनी चाहिए। परंतु आपके ग्रह दोष इस कुछ इस प्रकार के हैं, वो आपको समझने भी नहीं दे रहे हैं। तो ये था राहु और बुध की युति का एक जन्म Kundali विश्लेषण। अगर आप किसी प्रकार की तकलीफ से गुजर रहे हैं तो हम करेंगे आपकी समस्याओं का समाधान। और हमारे इन सारे वीडियोस को आप YouTube पर जाकर वापस देख सकते हैं, फेसबुक से जुड़िए, YouTube पर आप सब्सक्राइब करिए ताकि आपको और वीडियोस की जानकारी एडवांस में मिल सके। तो आज के लिए बस इतना ही। मुझे अपनी वाणी पर यही विराम देने के लिए इजाजत दीजिए।
नमस्कार।
भगवान शिव त्रिपुरारी समस्त संसार के नियामक व शमशान वासी है। भगवती अन्नपूर्णा के पति कार्तिकेय व श्री गणेश के पिता है एवं सारे देवलोक का ऐसा एकमात्र परिवार है जो रिद्धि सिद्धि सहित पूजनीय है। उन्हीं शिव का अत्यंत पुण्यदायक पर्व है महाशिवरात्रि। जिन व्यक्तियों की Kundali में काल सर्प योग, शनि की साढ़े साती साथ ही मंगली दोष व्याप्त है, उन्हें शिवरात्रि के पर्व पर विशेष पूजा एवं साधनाएं करनी चाहिए। साथ ही घर में कलह, व्यापार में मंदी, भाग्य में रुकावट, संतानहीनता, विवाह बाधा व दाम्पत्य जीवन में मधुरता प्राप्ति के लिए शिवरात्रि से बढ़कर और कोई मुहूर्त नहीं है। आगामी 24 फरवरी 2017 को आ रही भोलेनाथ शिव की प्रिय महानिशरात्रि अर्थात शिवरात्रि, परम पूज्य गुरुदेव एवं आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र इस पूजन पैकेट में केंद्र ने निर्माण किया है विशेष दुर्लभ एवं अलौकिक मंच महासाधनाओं का। रोग बाधा निवारक महामृत्युंजय साधना, विवाह बाधा निवारक शिव गौरीश्वर साधना, व्यापार बाधा निवारक शिव कुबेर साधना, काल सर्प दोष निवारक मृत संजीवनी साधना, शनि की साढ़े साती व ढैया निवारक शिव शनेश्वर साधना। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 0291-519-0000, 2432625, 98290-26625, 8955896625।